अब अपना अगला चैप्टर आएगा Remote sensing. तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि Remote sensing जो शब्द है इसका मतलब क्या है। इसके बाद ही अपना जो पार्ट आता है Forestry या अदर फील्ड के लिए एप्लीकेशन वो आएगा। तो Remote sensing शब्द की बात की जाए तो रिमोट का मतलब होता है डिस्टेंस और सेंस का मतलब उसे सेंसिंग करना या उससे इंफॉर्मेशन को गैदर्ड करना, इंफॉर्मेशन निकालना। आपने अक्सर जो अपना एयरपोर्ट अथॉरिटी है उसके पास में एक बड़ा रडार देखा होगा, जैसे अपनी जो टीवी की छतरी होती है इस टाइप की बड़ी-बड़ी छतरी देखी होंगी जो राउंड गोल गोल घूमती रहती है और वो इंफॉर्मेशन गैदर्ड करती है कि स्काई में कौन सा एयरप्लेन कहाँ है, मीन्स उसकी पोजीशन। तो ये क्या है, एक टाइप से इंफॉर्मेशन गैदरिंग कर रही है, वो एक सेंस कर रहा है कि कौन सा एयरप्लेन कहाँ है और वो भी कहाँ, लंबे से, एयरप्लेन से डायरेक्ट टच में नहीं है, एयरप्लेन 50 किलोमीटर या 100 किलोमीटर डिस्टेंस पे है और ये यहीं से उसकी इंफॉर्मेशन निकाल रही है कि कौन सा प्लेन है और कितनी डिस्टेंस पे है और इसकी डायरेक्शन क्या है। तो Remote sensing का मतलब होता है कि आप किसी ऑब्जेक्ट से, आप यहाँ पर ऑब्जर्वर हो, ये आपका कोई ऑब्जेक्ट है, तो ये जो ऑब्जेक्ट है आप इसको बिना टच करे लंबाई से ही इसकी जो इन्फॉर्मेशन है उसे निकाल रहे हो, गैदर्ड कर रहे हो। ये जो मेथड है जिसके थ्रू आप उससे इंफॉर्मेशन बिना उस ऑब्जेक्ट को टच करे निकाल रहे हो, इसे बोलते हैं अपन Remote sensing. अब ये जो Remote sensing है ये बेसिकली दो टाइप की हो सकती है। इसे एक बोलते हैं हम एक्टिव Remote sensing और दूसरे को बोलते हैं पैसिव। एक्टिव का मतलब जैसे मैंने आपको रडार सिस्टम का जो बोला था एयरपोर्ट अथॉरिटी यूज़ कर रही है, या हमारी जो डिफेंस है, मिलिट्री है, वो इस टाइप के रडार को यूज़ करते हैं। ये क्या है, ये है एक्टिव। एक्टिव में क्या होगा, जैसे कि अगर ये ड्रोन है वो एक पर्टिकुलर वेव को यहाँ पर जंप करेगा, वेव को छोड़ेगा, ये वेव जब यहाँ ज़मीन पे आएगी और टकरा करके वापस जाएगी और इसे फिर उसे सेंस करेगा। उसी टाइप से अपने जो रडार है वो रडार की जो छतरी है वो यहाँ से जो एयरप्लेन या हवा, हवा में कोई भी ऑब्जेक्ट है तो यहाँ से जो रेडियो वेव्स है उसे छोड़ता है और इससे जो रिफ्लेक्ट बैक होकर के रेडियो वेव्स आती हैं उसे पकड़ लेता है। तो क्योंकि यहाँ पर एनर्जी ये यूज करता है उस वेव को प्रोड्यूस करके फेंक के जंप करने में अपने जो टारगेटेड ऑब्जेक्ट है उसकी तरफ, तो इसलिए हम इसे बोलते हैं एक्टिव Remote sensing. दूसरा पैसिव Remote sensing, जिसमें जो ऑब्जर्वर है वो खाली में बैठा रहता है, वो बूम नहीं करता कुछ भी, और जो आ रहा होता है उसी को सीधा लेता रहता है।
जैसे कि आपके घर में जो टीवी है, जैसे आप देख रहे हैं, आपकी TV usually passive remote sensing की तरह काम करती है कि वहाँ से सैटेलाइट से जो भी सिग्नल्स आ रहे हैं आपके आपके पास, आपकी टीवी का जो एंटीना है वो उसे पकड़ता है और आपकी टीवी को दे देता है। मीन्स इसका ज़्यादा उससे कोई बहुत ज़्यादा कोई इंटरेक्शन नहीं होता है। ये आपका जो टीवी का एंटीना है ये आपकी सैटेलाइट को कमांड नहीं देता है, सैटेलाइट से वन वे डायरेक्शन में कमांड आ रहा है। तो इस टाइप का है कि जहाँ आप कोई आप कोई इसी टाइप की जो वेव है या फ्रीक्वेंसी है उसे आप ऑब्जेक्ट पे जंप नहीं कर रहे हो, आप ऑब्जेक्ट पे फेंक नहीं रहे हो। ऑब्जेक्ट से इधर उधर से जो भी वेव आ रही है, चाहे वो साउंड वेव हो या लाइट वेव्स हो, उसको अपना जो ऑब्जर्वर है वो उसे रिसीव कर रहा है। इसे हम बोलते हैं पैसिव Remote sensing. तो आपको समझ में आया कि Remote sensing क्या है और इसके दो बेसिक टाइप। अब इसके जो टाइप्स हैं वो कुछ और भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि किस टाइप के हम प्लेटफॉर्म को यूज कर रहे हैं या जो लेंस है उसे यूज कर रहे हैं या किस टाइप के कैमरा या डिवाइस यूज कर रहे हैं उनके बेस पे हो सकते हैं। जैसे आपने कई बार बेसिक जो टाइप पढ़ते हैं वो है कि जब हमने हमारे पास प्लेन तक नहीं हुआ करते थे तो उस टाइम से हम बड़े-बड़े जो अपने बैलून हैं उनको यूज़ करते थे इनिशियल में, हाइड्रोजन के बैलून, और उनके साथ अपना जो सेंसिंग डिवाइस है जैसे कि कैमरा वगैरह है उसे बांध दिया। अब क्योंकि बैलून है वो हाइट के साथ ऊपर जाएगा तो हमें एक लिमिटेड हाइट से, ज़्यादा तो अच्छी पिक्चर नहीं मिलेगी, लेकिन एक लिमिटेड हाइट से हमें उस ब्रॉड एरिया की एक पिक्चर मिल जाएगी। पिक्चर मिल गई मीन्स उस ब्रॉड एरिया को हमने सेंस कर लिया। बाद में जब अपने पास प्लेन वगैरह आ गए तो फिर प्लेन को यूज़ करने लगे। जैसे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लगभग 1980 तक एक डेकोटा प्लान था, डेकोटा डेकोटा प्लान को यूज़ करती रही है। इसके बाद फिर जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ी, खासकर सैटेलाइट बेस्ड, तो फिर बाद में हम शिफ्ट हो गए सैटेलाइट पर। अब यहाँ से जब ये सैटेलाइट की तरफ शिफ्ट हो रहे थे, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आप समझ सकते हो कि जो बैलून है, ये वाले बैलून से जो Remote sensing है, तो बैलून एक कम ही ऊंचाई पर उड़ पाएगा। सपोज स्काई में जा रहा है एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, इससे ज़्यादा ऊंचाई नहीं पकड़ सकता। जो एयरप्लेन्स हैं वो थोड़ा और ऊंचाई पे जा रहे थे, मीन्स एक ही पिक्चर में काफ़ी बड़ा एरिया कवर कर रहे थे। और अगर सैटेलाइट की बात की जाए तो इनकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा होती है और ये एक ही पिक्चर में पूरा कंट्री लेवल पे डाटा कवर कर लेते हैं। अब क्योंकि आज के टाइम पे ड्रोन टेक्नोलॉजी काफ़ी डेवलप हो गई है, तो आज के टाइम पर हम ड्रोन को भी काफ़ी यूज करने लगे हैं Remote sensing में। तो इस टाइप से Remote sensing के लिए हम अगर प्लेटफॉर्म के बेस पे बोलें तो आपका चाहे एरियल हो सकता है, स्पेस बेस्ड हो सकता है, ड्रोन बेस्ड हो सकता है, या फिर अगर आपको एक्टिव पैसिव में इंटरेस्ट है तो आप उन्हें Remote sensing को उस टाइप के बोल सकते हैं कि Remote sensing एक एक्टिव टाइप की होती है और दूसरी पैसिव टाइप की।
अब Remote sensing के सबसे बड़ी बात आती है कि इसके हमें फ़ायदे क्या हैं, यानी कि ऐसी क्या-क्या कैपेबिलिटीज़ हैं Remote sensing की जिनको हम यूज कर सकते हैं, या इनका एप्लीकेशन क्या है। तो एप्लीकेशन को आपको समझने के लिए अपन एक केस स्टडी ले लेते हैं। जैसे कि आजकल राजस्थान में टिड्डियों का बहुत अटैक हो रखा है, तो अगर इसकी केस स्टडी देखेंगे तो आपको इसके साथ साथ मीन्स ये तो समझ में आएगा, लेकिन आपको ये Remote sensing एल्गोरिदम कैसे वर्क करती है अगर आपको ये समझ में आ गया तो आप इसके एप्लीकेशन बहुत सारी अदर जगह लगा सकते हो। जैसे कि यूपीएससी के प्रीलिम्स में भी अक्सर क्वेश्चन आ जाते हैं, तो लोगों को कन्फ्यूजन आ जाता है कि वो लगेंगे या नहीं लगेंगे। तो एक बार उसकी मैकेनिज्म समझो कि कैसे काम करता है, तो आप उसको एप्लीकेशन देख सकते हो। तो सपोज ले जैसे आजकल राजस्थान में काफ़ी एरिया में है और आप एक उसका एक छोटा सा ज़िला पकड़ लो, झालावाड़। आपके यहाँ झालावाड़ में टिड्डियों ने अटैक किया है, या आप ऐसा मान लीजिए कि अभी अटैक नहीं किया है, चार दिन बाद अटैक करने वाली हैं। आपके पास इंफॉर्मेशन है कि चार दिन बाद करने वाली हैं, आप आज क्या करोगे? तो आपके पास क्या होता है, एक तो है अपने पास सैटेलाइट। सैटेलाइट से आप लोगे वहाँ की पिक्चर। अब कई बार आपने सुना होगा कि जो सैटेलाइट है वो मल्टी स्पेक्ट्रल होती है, मल्टी स्पेक्ट्रल सैटेलाइट। इसरो ने मल्टी स्पेक्ट्रल सैटेलाइट लॉन्च कर दी। काफ़ी लोगों को इसका सेंस में नहीं मालूम होता है। देखो, मल्टी का मतलब बहुत सारे, स्पेक्ट्रल का मतलब स्पेक्ट्रम। आप जो आँखों से देखते हैं वो आप किसे पकड़ते हैं, वो पकड़ते हैं आप विजुअल स्पेक्ट्रम को। विजुअल स्पेक्ट्रम में ही सात बैंड होते हैं। तो अगर आपकी जो सैटेलाइट है वो केवल विजुअल स्पेक्ट्रम के है तो हम उसे ज़्यादा वैल्यू नहीं देते एक्चुअल में। इसके साथ साथ और कौन से स्पेक्ट्रम हो सकते हैं, अल्ट्रा वायलेट हो सकती है, x ray, gamma ray, cosmic ray भी हो सकती है, या विजुअल के साथ और भी बहुत सारे हैं। तो आजकल जो मल्टी स्पेक्ट्रल सैटेलाइट है मीन्स वो विजुअल स्पेक्ट्रम के साथ साथ अल्ट्रा वायलेट या कुछ किसी इंफ्रारेड रेडिएशन वगैरह है उनको भी कैच कर रही हैं। तो एक से ज़्यादा स्पेक्ट्रम को पकड़ रहा है, इसलिए उसे बोलते हैं मल्टी स्पेक्ट्रल। अब यहाँ पर जो Remote sensing करते हैं इसमें हम जनरली विजुअल स्पेक्ट्रम को ही लेके चलते हैं, उतने में अपना काम हो जाएगा। तो आपकी जो सैटेलाइट जो पिक्चर लेगी वो पूरे ग्लोब की लेगी, केवल इंडिया की तो नहीं लेगी, पूरी ग्लोब की लेगी। लेकिन ये है कि उसकी जो पिक्चर्स हैं उनमें लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड पहले से फिक्स होता है, दिखता नहीं है ज़मीन पर, लेकिन जो हमारे सैटेलाइट्स हैं उनके दिमाग में पहले से ही फिट फिट होता है, फिक्स होता है ये चीज़ें कि ये पिक्चर जो ली है उसकी लैटिट्यूड क्या है और लॉन्गिट्यूड क्या है। दूसरी बात, ये जो मल्टी स्पेक्ट्रल सैटेलाइट्स हैं ये जैसे आप अपने कैमरा को अगर निकाल के कोई फ़ोटो ले लोगे तो आपको जो फ़ोटो आएगी वो तो कलर आ जाएगी, आपको उससे ज़्यादा कोई सेंस भी नहीं है आपके लिए। आपके बस कलर फ़ोटो आने चाहिए, कौन सा रेड बैंड है, ब्लू बैंड है, या यानी कि जो विजुअल स्पेक्ट्रम के जो सात बैंड होते हैं उनसे आपको कोई ज़्यादा लेना देना नहीं होता है। लेकिन जब Remote sensing वाली बात आती है तो वहाँ पर जो सैटेलाइट्स होते हैं वो हर कलर के जो बैंड है उसको अलग-अलग डाटा लेते हैं और बाद में जिस टाइप की पिक्चर बनानी होती है वो उनके मिक्सअप के कॉम्बिनेशन से ही बनती है, क्योंकि ये जो अलग-अलग बैंड करने के लिए जो सेंसर है वो सैटेलाइट में बड़े-बड़े सेंटर सेंसर लगते हैं और वो अलग-अलग रखे जाते हैं, इसलिए वहाँ पर ये अलग-अलग आराम से सेपरेट कर लेते हैं। जबकि अपनी जो मोबाइल है उसमें इतना कोई खर्चा नहीं करना होता है, तो वो सबका मिक्सअप करके ही देते हैं आपको, अलग-अलग बैंड करने की आपके लिए जो कैपेबिलिटी है सॉफ्टवेयर की वो नहीं दी जाती है। तो यहाँ पर जो सैटेलाइट है वो क्या करेगी कि आपके अलग-अलग कलर के लिए अलग-अलग सेंसर होंगे, तो वो एक पिक्चर लेगी लेकिन वो अलग-अलग हर स्पेक्ट्रम के बेस पे लेगी। तो आपको एक ही एरिया की जो सैटेलाइट है वो पाँच छः कलर में या पाँच छः बैंड में पिक्चर प्रोवाइड करवा देता है। अब आप इसके बाद क्या करोगे कि अपने पास एक जो सिस्टम है, लैपटॉप है, बड़े सिस्टम होते हैं एक्चुअली इसके लिए, अपने इनकी औकात नहीं होती है। वो ले लो कि जैसे आई नाइन, आई सेवन या आई नाइन का प्रोसेसर हो और लगभग पच्चीस तीस जी बी की रैम होती है। तो बड़े सिस्टम होते हैं, आप उसमें डालोगे इसे। इसके बाद क्योंकि ये पिक्चर तो उसने सारे जहाँ की ले रखी होगी, तो आप देख उसे बताओगे कि भाई इंडिया के मैं राजस्थान, राजस्थान में ये ले लिया अपने झालावाड़, तो उसमें अपन झालावाड़ की लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड वाली जो डायमेंशन है, उसकी जो बाउंड्री है, उसे एक बार डिटेक्ट करवा देंगे। तो एक बार ये जो सॉफ्टवेयर होगा यहाँ इसमें जो अपलोड, जैसे कि अपना पीडीएफ रीडिंग के लिए अलग सॉफ्टवेयर होता है, एमएस ऑफिस के लिए अपना अलग सॉफ्टवेयर, वैसे इसके अलग-अलग सॉफ्टवेयर आते हैं। तो उन सॉफ्टवेयर में हम इस टाइप से जो पिक्चर्स हैं उसका जो आपका डिस्ट्रिक्ट की जो बाउंड्री है वो डिटेक्ट करवा देंगे। अब इसके बाद ये क्या करेगा, ये जो सेवन कलर थे उनका बैंड लेगा और उनका एक अजीब टाइप का मिक्सअप बनाएगा। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आपके पास एक टोकरी है और आपके पास यहाँ सात कलर, सात कलर की सात छोटी-छोटी बॉटल्स है। आप क्या करोगे कि इस बॉटल का कलर इसमें डालोगे, इसका भी डालोगे, इसका भी डालोगे। आपको हर कलर की बूंद बूंद करके डालनी है और आपको किसी ने नहीं बताया कि कौन सा कलर कितना डालोगे। तो ऐसा हो सकता है कि आपने रेड की दो डाली, ब्लू की तीन डाल दी, ग्रीन की पाँच डाल दी। मीन्स हर जगह की जो सेंसर है, मीन्स जो अपने सात बैंड थे, वो जब इस पूरे डिस्ट्रिक्ट का मैप बनाएंगे तो हर मैप का हर एक पिक्सल जो है उसका एक स्पेसिफिक कॉम्बिनेशन बनता है।
और ये कॉम्बिनेशन अगर इस पूरे ज़िले में गेहूं ही लगा है तो हालांकि कॉम्बिनेशन पूरे ज़िले का एक जैसा ही रहेगा, क्योंकि एक जो प्लांट है उसका एक स्पेसिफिक इंटरेक्शन है। इसे आप ऐसे समझो कि जब आप सातों बैंड को किसी प्लांट के ऊपर बूम करते हो, किसी प्लांट के ऊपर छोड़ते हो, तो प्लांट से जब लाइट वापस आती है तो प्लांट उस लाइट के साथ जो उस पर बूम की गई थी उसके साथ एक स्पेसिफिक तरीके से रिएक्ट करता है। उनमें से कुछ बैंड को वो ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, कुछ को कम करता है। तो जो लाइट वापस आती है आपके पास वो वो लाइट नहीं होती जो आपने उस प्लांट को दी थी। तो अपने जो सेंसर है वो जो वापस लाइट आई उनको डिटेक्ट करते हैं और वो जो लाइट आई है उसके कॉम्बिनेशन को चेक करते हैं कि यहाँ से जो रेड हमने हंड्रेड परसेंट दिया था उधर से रेड जो आया वो कितने परसेंटेज में आया। सपोज रेड आया सत्तर परसेंट में, ग्रीन आया अस्सी परसेंट में, ब्लू आया चालीस परसेंट। तो ये जो एक स्पेसिफिक कॉम्बिनेशन बनेगा तो अपने जो सेंसर होते हैं सैटेलाइट के वो ये डिटेक्ट कर लेते हैं कि ये प्लांट का ये कलर का मिक्सअप आ रहा है। इसका मतलब ये कलर का मिक्सअप पूरे देश में जहाँ जहाँ से भी आएगा वो यही प्लांट होगा, गेहूं का ही प्लांट होगा। तो ये जो स्पेसिफिक मिक्सअप जो बनता है सातों बैंड का, इसको हम बोलते हैं एन डी वी आई। आपको नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद क्या करेंगे कि हमारे पास ये एक एन डी वी आई वाला मैप बन गया, सॉफ्टवेयर में है एक्चुअली, लेकिन ये बन गया। हालांकि हम इसको ऑथेंटिसिटी के लिए ग्राउंड पे जाते हैं और देख लेते हैं कि अच्छा ग्राउंड विजिट पे गए कि यहाँ पर वीट लगा हुआ है, और फिर इसका लैटिट्यूड ये जीपीएस डिवाइस लेके जाएगा और ये देखेगा कि इसका लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड क्या है। तो एक बार ये खेत में गया और वो यहाँ पर उसने डाटा को डिटेक्ट करवा दिया कि ये जो एरिया है ये वीट का है और वीट का एन डी वी आई ये है। अब आप क्या कर सकते हो, आपके पास दो ऑप्शन है। अगर आपने यही एन डी वी आई पूरे राजस्थान के में डाल दी तो राजस्थान की पिक्चर में ये सेम एन डी वी आई वाले जितने भी पिक्सल होंगे, अब यहाँ पर एक ले लेते हैं कि यूजुअली आज की जो सैटेलाइट है उनका जो एक पिक्सल होता है वो होता है वन मीटर बाय वन मीटर का, यानी कि वन स्क्वायर मीटर का। तो अगर आपने ये डिटेक्ट करवा दिया और इसका एन डी वी आई इसने बता दिया तो आपको पता है कि ये एन डी वी आई वाले हैं गेहूँ, वीट है। तो आप एक बार पूरे राजस्थान का मैप डाल दोगे तो वो ये बता देगा कि राजस्थान में कितने हेक्टेयर एरिया में वीट लगाया हुआ है या कितने हेक्टेयर एरिया में चावल लगाए हुए हैं, अगर चावल से लिंक कर दिया आपने उस एन डी वी आई को। अब अपना जो स्टोरी चल रही थी कि अपनी टिड्डी के अटैक की, तो मान लो आपने आज का एन डी वी आई कर लिया या टिड्डी के अटैक के दो दिन पहले का एन डी वी आई कर लिया, टिड्डी ने अटैक किया और उसके बाद का एन डी वी आई ले लिया। तो क्योंकि इसके एन डी वी आई में ये देखेंगे कहाँ के एन डी वी आई में, जैसे यहाँ का पिक्सल है और यहाँ का पिक्सल है, इसके एन डी वी आई में क्या कोई चेंज हुआ है।
और ग्राउंड पे देख लेते हैं कि टिड्डी ने अटैक किया है यहाँ पर और यहाँ पर भी किया है, यहाँ पर पहले नहीं था, यहाँ पर अटैक कर दिया है। तो यहाँ के एनडीवीआई में क्या चेंज हुआ है? अगर एक पर्टिकुलर चेंज हुआ है और उसे हम एक बार इसे पकड़ा देते हैं तो ये ये बता देगा कि कितने पिक्सल में चेंज आया है। यानी कि पिक्सल में चेंज का मतलब उसे ये समझ में आ गया कि यहाँ यहाँ टिड्डी का अटैक हुआ है। तो इससे हम ये डिटेक्ट कर सकते हैं कि टिड्डी ने कहाँ कहाँ अटैक किया है। तो ये जो Remote sensing है वो इस टाइप के जो एनडीवीआई वाले कॉन्सेप्ट है इसी पे पूरा काम करता है। सात कलर के जो बैंड है उसके जो मिक्सअप होता है उसके बेस पे ही काम करता है। हालांकि मल्टी स्पेक्ट्रम है तो उसमें ये जो सात कलर यानी कि विजुअल स्पेक्ट्रम के जो सात बैंड है इनके साथ साथ आप इंफ्रारेड ले सकते हो भी और अल्ट्रावायलेट वाले हैं उनको भी, या रेडियो वेव्स है उनको भी यूज किया जा सकता है, वो अपना यहाँ मुद्दा नहीं है। तो यहाँ पर आपको ये समझ में आया कि आखिर जो अपना Remote sensing है वो कैसे काम करता है। इससे आप और क्या काम कर सकते हो, एग्रीकल्चर की फील्ड के हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर में आपकी क्रॉप लगी हुई है और आप ये देखना चाहते हो कि यहाँ पर वाटर स्ट्रेस नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर जो येलो है वो वाटर स्ट्रेस है। तो इस टाइप के आपके आज के टाइम पे बहुत सारे हैं कि आपको एक बार वाटर स्ट्रेस का उस सिस्टम को बता दो कि जब वाटर स्ट्रेस आता है गेहूं को तो उसमें एनडीवीआई इस लेवल तक चला जाता है, तो वो ड्रोन अपने आप उड़ेगा, पूरा ऑटोमेशन रहता है सिस्टम। जैसे ही कहीं वाटर स्ट्रेस दिखा देता है उसे समझ में आता है कि इस एरिया में वाटर स्ट्रेस है, तो वो जो इरिगेशन पंप है उसे चालू करके वहाँ के वाटर इरिगेशन प्रोवाइड करवा देता है। तो इस टाइप से आजकल ऑटोमेशन में चल रहा है ये एनडीवीआई बेस्ड कॉन्सेप्ट। अपने लिए एग्रीकल्चर के अलावा और क्या हो सकता है, जैसे कि फॉरेस्ट मैनेजमेंट में काम करते हैं। आपको कभी बताया होगा कि फॉरेस्ट फायर को कैसे मैनेज किया जा रहा है, बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट पे चल रहा है कि जो सैटेलाइट है वो डिटेक्ट करता है, उसे पहले से बता दिया गया है कि ये एरिया है, ये है फॉरेस्ट एरिया, अगर इनकी कहीं भी एनडीवीआई में चेंज आता है तो तुरंत बताओ। तो वो जैसे ही वो पर्टिकुलर पिक्सल में कहीं चेंज आया, जो सैटेलाइट है वो हाल आपको बता देता है कि यहाँ के पिक्सल में चेंज आया है। अब क्योंकि जंगल में पिक्सल में चेंज दो ही कंडीशन में आ सकता है, या तो फॉरेस्ट फायर में या फिर पेड़ काट दिए गए। अब क्योंकि पेड़ कटेंगे तो एक दो कटेंगे, जबकि जंगल में आग लगती है तो वो अगले पाँच छः घंटे में बहुत बड़ा एरिया कवर कर देते हैं। तो इस हिसाब से हम उन्हें आसानी से डिटेक्ट कर लेते हैं कि ये फॉरेस्ट फायर है। तो अपना जो सिस्टम है वो फॉरेस्ट फायर को डिटेक्ट इसी बेस पर कर लेता है, एनडीवीआई वाले कॉन्सेप्ट पे। और क्या कर सकते हैं, हमें फॉरेस्ट एरिया की मेजर करना है, फॉरेस्ट कैनोपी जो है अपन निकालते हैं, ट्री कवर आउटसाइड वाले टी ओ एफ है, फॉरेस्ट कवर या फॉरेस्ट एरिया को मेजर करना है, ये सब चीज़ें कैसे करते हैं इसी के थ्रू। इसके साथ साथ जैसे आजकल सॉइल मैपिंग करते हैं कि इंडिया में कौन सी सॉइल कहाँ पर है, रेड सॉइल कितने एरिया में, ब्लू किसमें है, या कौन सी अदर कौन सी सॉइल है, एलुवियल किधर है। या जैसे आजकल डेजर्टिफिकेशन का इशू आ रहा है कि डेजर्ट स्प्रेड हो रहा है, तो वो <coughs> तो जो डेजर्ट स्प्रेड हो रहा है उनकी क्या रेट है, तो वो पूरा सैटेलाइट बेस्ड कर रहा है। ज़मीन का ढलावपन है, ये टेरेन एवेल्यूएशन का सबसे अच्छा जो हम Remote sensing में यूज करते हैं वो मिलिट्री में करते हैं। जो जम्मू कश्मीर की पहाड़ियाँ हैं उनको हम पूरा इसी बेस पे कर रहे हैं कि कैसे हम इनको ज़्यादा इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं इंडिया या चाइना के, वो पाकिस्तान या चाइना के अगेंस्ट। फिर land use cover, land use है या लैंड जो मैपिंग है वो यूज कर लेते हैं कि जैसा मैंने अभी आपसे बोला कि अगर आपने एमपी में एक एरिया को डिटेक्ट करवा दिया एनडीवीआई कि ये एनडीवीआई वाले जो, जो भी पिक्सल है ये वीट है, और अगर आप पूरा इंडिया का मैप डाल दोगे तो पूरे में बता देगा कि ये एरिया कहाँ कहाँ है, तो वो पिक्सल को काउंट करके बता देगा कि इंडिया में कितने हेक्टर एरिया में वीट की ग्रोविंग हो रही है। अब वीट कितने एरिया में लगा है, इससे गवर्नमेंट को क्या बेनिफिट होता है उसे ये मालूम हो जाता है। अभी प्रोडक्शन आया भी नहीं है मार्केट में या फार्मर के घर में भी नहीं आया, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को मालूम है कि देश में कितना वीट का प्रोडक्शन होने वाला है। अब अगर सपोज वीट का प्रोडक्शन कम हो रहा है तो जब आएगा तीन महीने बाद या चार महीने बाद जब आपकी क्रॉप आएगी, उससे पहले ही गवर्नमेंट ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड से जो वीट है उसे इंपोर्ट कर लेगी, जिससे मार्केट में फ्लक्चुएशन ना हो। तो इस टाइप के हम डाटा के जो गैदरिंग है वो बहुत जल्दी कर लेते हैं। एग्रीकल्चर के बारे में अपन पहले से बहुत सारी चीज़ें कर चुके हैं। तो यहाँ पर तो अपना पार्ट ये आ जाता है कि आखिर Remote sensing है क्या, उसके टाइप क्या है और वो उसके लिए हमारे प्रैक्टिकल लाइफ में क्या इम्पोर्टेंस है। अब हमें बेसिकली ये पढ़ना है कि Remote sensing जो है उसके साथ भी अपने बहुत सारे बवाल हैं। Remote sensing में क्या होगा, एक तो रहा प्लेटफॉर्म, जैसे अगर सैटेलाइट बेस्ड Remote sensing को देख लें तो एक तो रहा सैटेलाइट, उसको अपन को पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। दूसरा क्या है कि वो सैटेलाइट पे जो कैमरा लगा हुआ है वो इन्फॉर्मेशन किससे गैदर कर रहा है, वो कर रहा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, वो चाहे विजिबल स्पेक्ट्रम हो या अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रम हो, कोई भी हो, इंफ्रारेड हो, कोई भी हो, लेकिन वो कहीं ना कहीं एक टाइप का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशन है उसके ऊपर बेस्ड है। दूसरा, जब वो रेडिएशन बेस्ड है तो उस वो रेडिएशन कहाँ से आ रहा है, नीचे ज़मीन से, अर्थ से जा रहा है, यहाँ पर अपनी सैटेलाइट रही। तो ये जब यहाँ से इधर जाएगा तो यहाँ पर एटमॉस्फेयर इसके साथ इंटरेक्ट करेगा। या फिर अगर हम पैसिव Remote sensing की बात करें और अगर सोलर रेडिएशन के ले लें कि सन से जो सोलर रेडिएशन आ रहा है ज़मीन पे, जब ये वापस जाएगा तो सोलर रेडिएशन यहाँ भी एटमॉस्फेयर इंटरेक्ट करेगा सोलर रेडिएशन के साथ, और ये वापस जाएगा तब भी करेगा। तो इस टाइप से जो एटमॉस्फेयर उसके साथ इंटरेक्ट कर रहा है वो चीज़ें आती हैं। फिर अपन इसके बाद अपने जो कैमरा यानी कि जो सेंसर है उन पर डिटेल डिस्कस करेंगे और इसकी स्केल वगैरह पे। तो सबसे पहले तो अपना जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है इस पे देखते हैं। यहाँ पर ये पूरी की पूरी एक वेवलेंथ है, फ्रिक्वेंसी दे रखी है, आपको सब याद रखने की ज़रूरत नहीं है। एक तो ये देख लो, की जो विजिबल स्पेक्ट्रम है वो पॉइंट फोर से point seven six micro metre wavelength तक का होता है। ये है विजिबल स्पेक्ट्रम। और इसके जो ऊपर के होंगे वो है इंफ्रारेड और उसके नीचे के होंगे वो अल्ट्रा वायलेट। अब आप पे अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है जो अपने जीएस के लिए पूछा जाता है, वो इनकी फ्रिक्वेंसी भी आता है। आपसे बोल दिया जाता है कि जो वेवलेंथ है उसके घटते क्रम में या फ्रिक्वेंसी के बढ़ते क्रम में। फ्रिक्वेंसी इसकी ज़्यादा रहती है कॉस्मिक रे की, ये गामा रे की, और फ्रिक्वेंसी या जो वेवलेंथ है वो रेडियो वेव की बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर रेडियो वेव से जाए कॉस्मिक रे कॉस्मिक रेज की तरफ या गामा रे की, गामा रे के बाद इधर आती है कॉस्मिक, कॉस्मिक। तो अगर रेडियो से कॉस्मिक की तरफ जाएं तो इसका एक रट्टा मारने के लिए फार्मूला सा बना देते हैं। इसे बनाते हैं रामी V U X G C. तो radio, micro, infrared, visible, ultraviolet, X-ray, gamma ray, cosmic ray. तो राम V U X G C से याद रखना, इधर से इधर की तरफ क्या बढ़ रही है, फ्रिक्वेंसी, मतलब एनर्जी बढ़ रही है। एनर्जी आप ये देख लो, एक्सरे है, हाई एनर्जी की है, अगर एक्सरे के सामने आप आ गए तो आपको कैंसर हो जाएगा। तो अपन जैसे बढ़ रहे हैं वो एनर्जी बढ़ रही है, मतलब फ्रिक्वेंसी बढ़ रही है, मतलब उसकी वेवलेंथ कम हो रही है। तो एक तो आपको यहाँ पर केवल इससे क्वेश्चन आ जाता है। दूसरा क्वेश्चन जो आता है आप पे वो आता है एटमॉस्फेरिक विंडो पे। मैंने आपको अल्बिडो के टाइम पे बताया था कि अल्बिडो क्या होता है कि कुछ वेवलेंथ ऐसी होती हैं कि जो एटमॉस्फेयर में एंटर करती हैं, ज़मीन पर तक आती हैं, ज़मीन से टकरा के वापस चली जाती हैं। उनके साथ जो एटमॉस्फेयर है वो रिएक्ट नहीं करता, उनके साथ रिएक्शन नहीं करता। तो जो अल्बिडो है, अल्बिडो का मतलब वो आने के बाद वापस चला जाना, लेकिन जो पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी है उन फ्रिक्वेंसी के लिए अपन एक टर्म और यूज करते हैं, उसे कर, बोलते हैं एटमॉस्फेरिक विंडो। एटमॉस्फेरिक विंडो का मतलब कि भाई ये एटमॉस्फेयर है वो उन पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी के लिए एक टाइप से खिड़की का काम करता है। वो एक साइड से आते हैं और उन्हें खिड़की के थ्रू बाहर निकाल देता है, उनके साथ किसी टाइप का ठुकाई पिटाई नहीं करता है। अब यहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के बाद फिर आता है अपना कि एटमॉस्फेयर इस टाइप की जो वेवलेंथ हैं उनके साथ किस टाइप का रिएक्शन करता है। तो रिएक्शन की बात की जाए तो यहाँ एटमॉस्फेयर चार टाइप की रिएक्शन करेगा। एक होता है स्कैटरिंग, दूसरा एब्जॉर्प्शन, तीसरा ट्रांसमिशन और चौथा आता है रिफ्लेक्शन। अब ये ऐसा ले लो कि ये सन है, सन से जो सोलर रेडिएशन आया ये उसके साथ क्या करेगा, कुछ जो अपने गैस के पार्टिकल्स हैं वो इसे क्या कर लेंगे, इसे एब्जॉर्ब कर लेंगे। जैसे कि आपने देखा होगा कि एक्सरे जो है वो अपने पास ज़मीन पे नहीं आती। क्यों? क्योंकि जो अपने पार्टिकल्स यानी कि एटमॉस्फेयर है वो उसे क्या कर लेते हैं, एब्जॉर्ब। कुछ वेवलेंथ होंगी जिनको ये एटमॉस्फेयर के पार्टिकल वापस भेज देते हैं, इसे हम बोलते हैं इसका मतलब वापस भेज देना, उन्हें रिफ्लेक्ट बैक कर देंगे, रिफ्लेक्ट कर दिया, वापस भेज दिया, रिफ्लेक्ट बैक।
एब्जॉर्प्शन हो गया और रिफ्लेक्ट बैक। तीसरा क्या करते हैं, कुछ फ्रिक्वेंसी जो आए, ये वेवलेंथ यानी कि जो फ्रिक्वेंसी वो तो एक ही थी, ये पार्टिकल से टकराए, इस पार्टिकल ने क्या किया, इसे चारों तरफ फैला दिया। इसको हम बोलते हैं स्कैटरिंग। यही स्कैटरिंग है कि आपके यहाँ आप गेट खोल दो तो आपके यहाँ डायरेक्ट धूप नहीं आ रही है, लेकिन फिर भी आपके घर के अंदर लाइट आ जाती है। क्यों? स्कैटरिंग की वजह से, क्योंकि पार्टिकल्स हैं जो सोलर रेडिएशन है उसे चारों तरफ फैला रहे होते हैं। और चौथा आता है वो है ट्रांसमिशन, मतलब जो भी है उसे अपने में से गुजर जाने देंगे, उसके साथ जाने देंगे, उसको छेड़खानी नहीं करेंगे, वो चला जाता है और कहाँ आता है, ज़मीन पे। तो हमारा जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है Remote sensing में वो यही ट्रांसमिशन वाला है, क्योंकि यही है वेवलेंथ जो ज़मीन तक आती है और ज़मीन से जब वापस जाती है तब भी एटमॉस्फेयर इसके साथ ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करता, इसलिए सेफ हमारे जो सेंसर है वहाँ तक पहुँच जाती है और हम उन्हें आसानी से पकड़ लेते हैं। तो यहाँ पर तो रहा कि एटमॉस्फेयर इस टाइप की जो रेडिएशन है उसके साथ कैसे रिएक्ट करता है। अब अपनी जो सैटेलाइट है वहाँ पर रखे हैं अपने बड़े-बड़े कैमरा, कैमरा मीन्स सेंसर। अब सेंसर अलग-अलग हो सकते हैं, जैसे आपने मल्टी स्पेक्ट्रल में सुन रखा होगा कि वहाँ पर उनमें उनके साथ इंफ्रारेड वाले भी सेंसर हैं, विजुअल स्पेक्ट्रम के भी सेंसर हैं और माइक्रोवेव के लिए भी सेंसर हैं। तो इस टाइप के अलग-अलग सेंसर हो सकते हैं। आपको जो डाटा मिलता है या जो भी सैटेलाइट से पिक्चर मिलती है वो अलग-अलग सेंसर से अलग-अलग मिल सकती है, या फिर आपने सॉफ्टवेयर इस टाइप से बनाया है कि वो तीनों या चारों जो भी बैंड है उनको मिक्स करके देगा, तो उनका मुद्दा है अपने लिए बस इतना ही काफ़ी है कि अपने सेंसर अलग-अलग होते हैं। <clears throat> इसके साथ एक अपने लिए और इशू आता है, वो आता है एंगल का। हालांकि सैटेलाइट जो है उनके लिए एंगल कोई मायने नहीं रखता, लेकिन जो अपने एरियल Remote sensing है जो हवाई जहाज़ के थ्रू लेते हैं उनमें एक एंगल का बहुत इशू था। एंगल कैसे, जैसे कि आपका ये ज़मीन है और आपका जो फ्लाइट है वो यहाँ पर उड़ रही है, प्लेन है, तो आपका कैमरा कैसा लगा हुआ है? आपका कैमरा बिल्कुल सीधा है, मीन्स बिल्कुल नीचे की तरफ है, सीधा वर्टिकल है, या वो कुछ ऑब्लिक है, सिक्सटी डिग्री है, थर्टी डिग्री पे है, या बहुत ज़्यादा ऑब्लिक, हाईली ऑब्लिक है। तो क्योंकि ये जो ऑब्लिकनेस है ये इफ़ेक्ट करती है उसकी पिक्चर को। अगर कैमरा बिल्कुल सीधा वर्टिकल है तो क्या होगा कि जो एरिया आएगा वो केवल यही आएगा, इतनी एरिया को कवर करेगी। दूसरा क्या है कि यहाँ पर क्योंकि डिस्टेंस जो है वो जो इसके नीचे का है ये वाला पॉइंट, तो कैमरे के नीचे का पॉइंट है, इसकी डिस्टेंस कम होगी, इस पॉइंट की डिस्टेंस थोड़ी ज़्यादा होगी, तो पिक्चर में ये थोड़ा इशू रहेगा। जबकि अगर हम हाईली ऑब्लिक की तरफ चले जाएं तो इसमें इसके नीचे का डाटा जो यहाँ से मिल रहा वो भी थोड़ा डिस्टेंस वो है जो इसकी एक्चुअल डिस्टेंस जो है उससे ज़्यादा डिस्टेंस है, और ये डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इससे पिक्चर जो है उसके एरिया पे और पे भी फ़र्क पड़ता है और पिक्चर की जो स्केल है उस पर भी फ़र्क पड़ता है। तो इसलिए हमें ये लेंस की जो स्केल है उसे भी देखना होता है। अपने यहाँ यहाँ मतलब कि ज़्यादा कुछ चीज़ें हैं नहीं जो अपने MCQ के लिए आते हों। MCQ के लिए जो यूजुअली हम यूज जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो आता है एरियल फोटोग्राफ और अपने मैप में डिफरेंस। देखो आपने कभी पटवारी के मैप देखे होंगे, या फिर जो Remote sensing थी पुराने ज़माने में, उन पुरानी जो Remote sensing है उसमें इसी टाइप के पिक्चर खींचते थे, जैसे आजकल हम सैटेलाइट से खींचते हैं, पहले हवाई जहाज़ के थ्रू इसी डकोटा जो एयरप्लेन था उससे खींचते थे, और उन पिक्चर को दिया जाता था पटवारी को, और पटवारी क्या करता था, एक मैप बनाता था। ये इस टाइप का जो यहाँ दिख रहा है ये मैप बनाया। अब मैप आप पटवारी के में देखोगे तो क्या होगा, पहली बात तो ये है कि यहाँ पर जैसी ज़मीन होगी, जो भी ज़मीन का एरिया था उसी को वो छोटे फॉर्म में बिल्कुल सेम टू सेम बनाएगा। यानी कि ज़मीन पे यहाँ पर जो पॉइंट है उसको यहाँ मैप पे वो इधर बनाएगा, यहाँ का जो पॉइंट है वो यहाँ बनाएगा। तो इसको बोलते हैं ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन। इस बात को, टर्म को याद रखो, यहीं से क्वेश्चन आएगा कि ऑर्थोग्राफिक पिक्चर जो प्रोजेक्शन है वो कहाँ यूज किया जाता है, वो बनाया जाता है मैप मेकिंग में। ऑर्थोग्राफिक में ये भी याद रखा जाता है कि यहाँ पर हर ऑब्जेक्टिव की जो ऑब्जेक्ट है उसकी जो स्केल है वो बिल्कुल सेम रहती है, चाहे वो कैसी भी फोटो लिया जाए, ऑब्जेक्ट की स्केल सेम है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो मकान है और यहाँ पर यानी कि इस मकान की और इस मकान की और या कोई सेम बिल्डिंग यहाँ हो, अगर वो सेम साइज के है तो इनकी पिक्चर में भी जो एरिया ये कवर करेंगे वो बराबर होगा। जबकि ये जो अपनी पिक्चर्स होती हैं उसमें ऐसा नहीं होता है। सेम बिल्डिंग अगर यहाँ पर है और सेम बिल्डिंग अगर यहाँ है तो यहाँ वाली जो पास में उसकी पिक्चर बड़ी बनेगी, जो लंबी होगी उसकी पिक्चर छोटी हो जाती। तो ये अपनी जो फोटोग्राफिक पिक्चर है उनमें स्केल सेम नहीं रहती है। जबकि जो अपने मैप है यानी कि जो ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन है उसमें इसका जो स्केल है वो सेम रहती है। दूसरा मुद्दा, ये जो पिक्चर होती है इसमें आपको चाहिए था सपोज वेजिटेशन की पिक्चर, तो जो डाटा चाहिए वो तो आएगा ही आएगा, उसके साथ ये सारा जहाँ की पिक्चरें आ जाएंगी इसमें।
जबकि जो मैप है उसमें क्या, क्योंकि हाथ से बनाया जाता है तो इसमें वही डाटा आपको लिखते हो जो आपको चाहिए। उसके अलावा ये पूरा ब्लैंक है, मतलब यहाँ पर डाटा जो है वो क्राउड नहीं होता है। आपको जो लिखना है या जो जो उसमें बनाना है वही रहेगा, रिमेनिंग चीज़ें नहीं आएंगी। आज के टाइम पे जैसे आप कभी गूगल मैप देखो तो उसमें छः सात चीज़ें आती हैं, तो जो अपन मैप वाले में देखते हैं इसमें केवल वही चीज़ें होंगी जो डाटा की, वो कोई आपको ये नहीं बताएगा कि कहाँ ऊंचाई कम है, कहाँ नीचाई है, कहाँ पानी भरा है, कहाँ नहीं, वो आपको रोड रोड बता देगा। तो इस टाइप का जो है वो क्या अपना मैप हो गया। तो यहाँ पर जो एरियल फोटोग्राफ और मैप है इसका डिफरेंस जो है इस पर क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये है पर्सपेक्टिव प्रोजेक्शन और ये है ऑर्थोग्राफिक, क्योंकि यहाँ पर ये पॉइंट इधर पहुँच जाता है और ये पॉइंट इधर पहुँच जाता है। तो इस बात को याद रखो कि पर्सपेक्टिव प्रोजेक्शन और ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में क्या डिफरेंस है, ठीक है, इस पर क्वेश्चन आता ही आता है। अब इसके अलावा जो फोटोग्राफिक पिक्चर की स्केल की बात की जा रही थी, तो स्केल को एक बार इसको देख लेना है। इस पर अपने ऑब्जेक्टिव तो नहीं आते हैं, केवल आईसीआर वाले देख सकते हैं, उनके लिए कभी इस टाइप की खासकर एसआरएफ के टाइम पर कोई इस पर किस स्टडी आ सकती है, अदरवाइज इस पर क्वेश्चन नहीं आते अपने लिए। तो यहाँ जस्ट एक समझ लेना है, इसमें कुछ ऐसा है नहीं कि क्यों हमें हाइट के साथ हमारी जो स्केल है उसके बीच का डिफरेंस कम होता है, मतलब हम Remote sensing के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ऊंचाई की सैटेलाइट यूज करते हैं। अब देख लेते हैं सीजन ऑफ फोटोग्राफी। अगर फोटोग्राफी के सीजन की बात की जाए तो ये हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हमारा जो ज्योग्राफिकल एरिया है वो काफ़ी बड़ा है, खासकर अपने यहाँ ट्रॉपिकल जो मेजॉरिटी इंडिया है वो ट्रॉपिकल के अंडर आता है। इसके बाद भी अपने यहाँ सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन है, जो अपने हिमालय में चले जाओ अंदर तो टेम्परेट मिल जाएगा आपको। इसके साथ जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन है, जो फिजियोग्राफिकल वेरिएशन है, माउंटेन का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, ये काफ़ी चीज़ों को, खासकर क्लाइमेटिक चीज़ों को इम्पैक्ट करती है। इसकी वजह से हमें एक स्पेसिफिक सीजन देखना होता है जिसमें हम फोटोग्राफी कर सकें। देखो, आप ऐसा भी बोल सकते हो कि क्या फ़र्क पड़ता है, साल भर कर लो, तो ऐसा नहीं होता है। गवर्नमेंट जो है एक बार जब प्रोजेक्ट को रन करती है तो वो एक ही ड्यूरेशन को करेगी, कोई स्पेसिफिक पीरियड में, मतलब एक मंथ या दो मंथ को, और पूरा प्रोजेक्ट उसी पीरियड में करना होता है। डिपार्टमेंट हमेशा इसी में काम में नहीं लगा रहेगा। तो ये वजह है कि अपन को कोई पर्टिकुलर सीजन को ही ढूंढना होता है जिसमें अपन काम कर सकें। अब अपने पास पर्टिकुलर सीजन के ढूंढ ढूंढने की कुछ समस्याएं हैं, जैसे कि अपन जो सैटेलाइट बेस्ड फोटोग्राफी करते हैं तो डाटा क्या है, अपना एटमॉस्फेयर से ही तो रेडिएशन सैटेलाइट तक पहुंचेगा। तो जो अपना एटमॉस्फेयर है वो करता है स्कैटरिंग। खासकर जो नॉर्थ इंडिया को लिया जाए और अपना जो गर्मियों का जो पीरियड है, जब अपने यहाँ लू चल रही होती है दर, तो ये जो लू है, ये जो स्कैटरिंग है उसको बढ़ा देता है।
तो अगर आपने अप्रैल के टाइम पे, अप्रैल मई जून के टाइम पर अगर फोटोग्राफी कर रहे हो नॉर्थ इंडियन फॉरेस्ट की या नॉर्थ इंडिया में जो अगर कर रहे हो, तो ये जो स्कैटरिंग है इसकी वजह से फ़ोटो क्लियर नहीं आती और जिससे अपन को डाटा, उस फ़ोटो से जो डाटा इंटरप्रेट करना है, डाटा निकालना, जैसे अपन एक साइंस होता है फोटोग्रामेट्री, उसके थ्रू जो डाटा निकालते हैं वो सही से नहीं निकल पाता है, तो ये दिक्कत है। अब अगर आप जून तक रुक गए, जून के बाद अपने आ जाता है मानसून, और एक बार मानसून जब ज़ोर शोर से आ गया तो अपने जो बादल हैं इंडिया के वो मेजोरिटी पूरे पूरे आसमान क्लाउड से भर जाते हैं, तो फिर आपको तो नीचे का कुछ मिलने वाला ही नहीं है, खासकर विजिबल स्पेक्ट्रम आप तक पहुंच ही नहीं रहा है। तो इसके बाद फिर मानसून की अपनी समस्याएं हैं। तो अप्रैल से जून वाली समस्या समझ में आ गई और मानसून की है। अब आपके पास जो सबसे सही सीजन मिलता है वो है जब मानसून विड्रॉ हो जाए, मतलब आपके पास मानसून विड्रॉ हुआ लगभग अक्टूबर नवंबर में, तो अक्टूबर नवंबर के बाद से आपके लिए फेवरेबल सीजन आ गया, किसके लिए, Remote sensing के लिए। दूसरा, इसमें उस टाइम पे कौन कौन सी एरिया है जहाँ फेवरेबल नहीं है। अगर इंडिया का मैप देख लो तो आपको पता है कि जो नॉर्थ ईस्ट मानसून है उसमें रेनफॉल होती है तमिलनाडु वाले रीजन में, तो क्लाउड होंगे इस रीजन में, तो एक तो ये अनफेवरेबल इसके लिए होगा। दूसरा, जो सर्दियों के टाइम है वहाँ पर स्नोफॉल हो जाता है हिमालय वाले रीजन में, तो ये इसके लिए भी फेवरेबल नहीं होगा। दूसरा, अगर अपन Forestry की बात करें तो Forestry में हम ये जो Remote sensing कर रहे हैं वो किसके लिए कर रहे हैं, पेड़ों की स्पीसीज को डिटेक्ट करने के लिए। तो अगर गर्मियों में हमने खींचे तो उस टाइम पे पेड़, मेजोरिटी जो पेड़ है उन्होंने पत्तियां झड़ा के खड़े हैं, तो हमें तो लकड़ी लकड़ी दिखेंगे, पेड़ तो पता ही नहीं पड़ेंगे। तो हम इस सीज़न में लेंगे कि आसमान क्लियर हो और ये जो पत्ते हैं या पेड़ पौधे हैं अपने, इनमें पत्तियां आ रखी हों, जिससे पत्तियों से लाइट टकराएगी, उनका एक स्पेसिफिक टाइप का एन डी वी आई बनेगा और हम सैटेलाइट की हेल्प से डिटेक्ट कर लेंगे कि आखिर ये कौन-कौन सा पेड़ है। तो हमारा जो पर्टिकुलर सीज़न है वो इसी के बेस पर डिसाइड होता है। अब आपको यहाँ पर दो टाइप के बेसिक क्वेश्चन आते हैं। एक तो आता है कि इंडिया में जो Remote sensing करते हैं उसके लिए सबसे बेस्ट सीजन कौन सा है, तो वो हमारे लिए सबसे बेस्ट तो माना जाता है अक्टूबर नवंबर का। अक्टूबर नवंबर का क्यों? क्योंकि दिसंबर जनवरी में नॉर्थ ईस्ट आने लगता है मानसून, नॉर्थ ईस्ट मानसून आने लगता है, तो उससे पहले का सीजन ये अक्टूबर नवंबर का उन्होंने बोला है। लेकिन अगर ज़्यादातर इंडिया की बात की जाए, पूरे पैन इंडिया की बात की जाए, तो हम जनरली अक्टूबर से लेकर फरवरी तक ये Remote sensing का काम कर लेते हैं। तो इसी बीच में अगर कभी बीच में जो जैसे अक्टूबर है, अक्टूबर नवंबर बोला, तो उस टाइम पे नॉर्थ ईस्ट नहीं पहुंच पाता, उससे पहले पहले अपन साउथ इंडिया में निपटा लेते हैं।
अब अगर इससे कभी क्वेश्चन आते हैं Remote sensing से, तो लगभग थर्टी फोर्टी परसेंट जो क्वेश्चन है वो अकेले इसी बात पे आ जाते हैं कि इंडिया के किस रीजन में आप Remote sensing कब करते हो। तो ये जो टेबल है इसको रट्टा मार लेने का कि साल फॉरेस्ट में हम कब करते हैं, टीक फॉरेस्ट में हम कब करते हैं या एवरग्रीन फॉरेस्ट में हम कब करते हैं। तो अपने जो क्वेश्चन आएंगे वो इसी पे आएंगे। इसके बाद अपना एक अगला साइंस है जिसे बोलते हैं फोटो, फोटो इंटरप्रिटेशन। इसे फोटोग्रामेट्री के अंडर मेनली पढ़ते हैं। जैसे कि अभी आपने सैटेलाइट से इमेज तो ले ली, ठीक है, इमेज से आपको सीधी जैसे ये जंगल की इमेज आ गई, ठीक है, पिक्चर में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब ये पिक्चर से अपन डाटा कैसे निकालेंगे, यानी कि इससे डाटा को कैसे इंटरप्रिट करेंगे। तो इंटरप्रेट करना यानी कि इससे डाटा निकालना, उसको एक्चुअली अलग साइंस है। लेकिन यहाँ पर इंटरप्रेट जब आप करते हो, यानी कि किसी पिक्चर से डाटा निकालते हो, तो उसमें सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को यूज़ किया जाता है वो है स्टीरियोस्कोप का। और जो मेथड है यानी कि जो साइंस है जो डाटा निकालने का, उसे बोलते हैं फोटोग्रामेट्री। तो पहले हम ये दो टर्म है, इन पे कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं कि स्टीरियोस्कोपिक विजन क्या होता है और फोटोग्रामेट्री क्या होती है। तो स्टीरियोस्कोप क्या होता है, आपके पास दो आंखें हैं, दोनों ही आंखें किसी ऑब्जेक्ट को बिल्कुल अलग-अलग एंगल से देख रही होती है। राइट आंख अलग पार्ट दिख रही होगी और इस साइड की आंख अलग वाला पार्ट देख रही होगी, लेकिन आपके जो ब्रेन है वो दोनों पिक्चर को मिक्सअप करके आपको दिखाता है और आपको एक थ्री डी पिक्चर बन जाती है दिमाग में। सिमिलरली अपनी जो पिक्चर्स होती हैं, जो सैटेलाइट जो इमेज लेते हैं, वो इमेज एक डिफरेंट डिफरेंट एंगल से ले लिए जाते हैं। सैटेलाइट ही लेगी लेकिन वो दो एंगल से लेगी। उसका रिजल्ट ये होता है कि जब एक पिक्चर को दूसरे पिक्चर के साथ हम कोइंसिडेंट करते हैं, दोनों को एक दूसरे के साथ जोड़ के देखते हैं, ये जो डिवाइस है इसमें क्या करते हैं, जब इससे देखते हैं तो इसका जो एक लेंस है उसके सामने ये पिक्चर रखा जाता है, दूसरा लेंस है उसके सामने दूसरा पिक्चर रखा जाता है, और ये इनको इस टाइप से फोल्ड कर देता है कि जो अपनी आंखें हैं उस वो दोनों पिक्चरें जो अलग-अलग रखी हैं उनको भी एक दूसरे पे ओवरलैप करके दिखाएगा। इस टाइप से हमें पिक्चर जो है वो थ्री डी दिखने लगती है। तो इस टाइप से टू डी पिक्चरें भी हमें थ्री डी दिखती हैं। किसकी मदद से? स्टीरियोस्कोप से। ये जो डिवाइस इसे बोलते हैं स्टीरियोस्कोप। और ये जो साइंस है यानी कि थ्री डी देखने का, इसे बोलते हैं स्टीरियोस्कोपी। अब स्टीरियोस्कोपी तो कर ली, लेकिन अपना पर्पज क्या है कि जो पिक्चर है उससे कुछ डाटा निकालना। डाटा क्या है, जैसे कि पेड़ जो है उनकी हाइट क्या है, या पेड़ जो है उसका कैनोपी कितनी है, डेंस कैनोपी डेंसिटी कितनी है। तो ये जो मेजरमेंट है, जो पिक्चर में हम मेजरमेंट करेंगे और उससे जो डाटा कलेक्ट करेंगे, इसके जो साइंस है उसे बोलते हैं फोटोग्रामेट्री। लेकिन इसके साथ साथ जब हम स्टडी करते हैं तो हम पिक्चर की कुछ चीज़ें होती हैं जो अपने लिए बहुत मायने रखती हैं, जिनको हम बोलते हैं पिक्टोरियल एलिमेंट। यानी कि कोई भी पिक्चर है उसके कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। जैसे आपने देखा होगा टोन, कलर होता है वो ज़्यादा शार्प टोन है या गाढ़ा है, मतलब हरा है ठीक है, लेकिन हरा गाढ़ा है यानी कि डार्क है या लाइट हरा है, तो इस टाइप के हम बोलते हैं टोन क्या है। दूसरा मुद्दा आता है साइज का। साइज जैसे कि ये पेड़ है, इसका क्राउन का साइज थोड़ा बड़ा है, यहाँ पर जो है उसका साइज थोड़ा छोटा है। तो कोई भी जो ऑब्जेक्ट है, जो अपनी पिक्चर है उनमें जो भी ऑब्जेक्ट है उनका साइज कैसा है, बड़ा है या छोटा है, उनका शेप कैसा है, मतलब क्राउन है, राउंड है, ये लंबे लंबे है या गोल है। ये चीज़ें अपन को आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करती हैं, पेड़ों को आइडेंटिफाई करने में। कई बार एक और टर्म आता है एसोसिएशन का। सपोज ये अगर वैली जो है वो चंबल वैली है, चंबल वैली में मान के चलो एक पेड़ जो है इसे हम डिटेक्ट कर पा रहे हैं कि ये है वो है डलबर्जिया सिस्सू, और कोई दूसरा पेड़ है जिसे डिटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं और वो अक्सर यहाँ पर पिक्चरों में दिख रहा है। तो हम समझ लेते हैं कि क्योंकि चंबल वैली में डलबर्जिया सिस्सू के साथ जो एसोसिएशन बना रहा है वो बना रहा है खैर अकेसिया कटेचू। तो क्योंकि इसका कॉम्बिनेशन है, इसके साथ एसोसिएशन है, इसलिए पॉसिबिलिटी है कि जिसे हम डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है वो खैर हो। तीसरा शैडो है, छाई वगैरह है। पिक्चर में पेड़ों की छाई बनती है, हर चीज़ की छाई बनती है। अगर कोई सिंगल, अब पूरे पिक्चर तो नहीं देख सकते, लेकिन अगर कोई यहाँ पर पेड़ सिंगल मिल गया और उसकी शैडो जो है उसे देख लेंगे, हमें ये मालूम होता है कि हमारा जो एरोप्लेन या सैटेलाइट है उसकी पोजीशन कहाँ है, सन की पोजीशन क्या है। तो हमें सन की पोजीशन से ये पता पड़ जाता है टाइम से कि अगर सन यहाँ है और ये पेड़ जो है इसकी जो हाइट है वो पेड़ की सपोज उसकी जो भी हाइट है उससे दोगुनी शैडो बननी चाहिए उसकी टाइम सन की पोजीशन के हिसाब से, क्योंकि सन यहाँ पर था। और अगर हमें यहाँ पर शैडो मिल रही है इसकी तो हम बता सकते हैं कि पेड़ की हाइट कितनी है। इस हिसाब से हम उसकी शैडो वगैरह मेजर करते हैं। अपनी बिल्डिंग है उनकी भी शैडो से हम बिल्डिंग की ऊंचाई निकाल लेते हैं। टेक्सचर, स्ट्रक्चर है, पैटर्न है, कोई स्पेसिफिक पैटर्न बन रहा हो उनके बीच में, या लोकेशन वगैरह है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिन्हें हम पिक्टोरियल एलिमेंट बोलते हैं और इनकी मदद से हम जो पिक्चर है उसमें जो डाटा फीड है उस डाटा को निकाल लेते हैं।
अब अपना जो मेन मुद्दा था फोटोग्रामेट्री, वो आ जाता है। ग्रामेट्री मतलब आप, मैट्री तो मेजरमेंट ही होता है, फोटो का मतलब पिक्चर है। तो इसमें अपन वेरियस टाइप के जो टूल होते हैं, इंस्ट्रूमेंट होते हैं, उनको यूज करके फ़ोटो से कुछ डाटा कलेक्ट करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि डाटा की बात की जाए तो आप जैसे ट्री की हाइट मेजरमेंट करना चाहते हो तो उसमें हाइट के अपने पास जैसे ये पेड़ लगा है, आपकी पिक्चर जो है, पिक्चर में कोई प्लांट की शैडो जो है वो इस टाइप की बन रखी है। तो आपने देखा कि पिक्चर की जो शैडो है वो है डी डिस्टेंस की, आपके जो जो फ्लाइट जो है लेंस है वो इस ऊंचाई पे है, तो आपको इसकी हाइट पता है, ये डी पता है, तो आप ये बता सकते हो कि इसकी ट्री की हाइट कैसी होगी। ये जो कैलकुलेट करने का जो मेथड है इसे बोलते हैं रिलीफ डिस्प्लेसमेंट मेथड। आपको केवल नाम याद रखना है कि रिलीफ डिस्प्लेसमेंट मेथड किस काम में आता है, ट्री की हाइट मेजरमेंट करने के लिए। तो यहाँ पर जैसे ट्री की हाइट निकाला, उसमें दो मेथड दिया हुआ है, एक तो है सिंगल ट्री कोई है अगर एक आध मिल गया, या दूसरा स्टीरियोस्कोपिक विजन है, तो स्टीरियो पेयर। तो इसमें जो आता है वो आता है अपना रिलीफ डिस्प्लेसमेंट मेथड, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर क्वेश्चन आएगा वो इसी पे आएगा। दूसरा शैडो मेथड तो ये रिलीफ में ही मेनली यूज कर लेते हैं। स्टीरियो पेयर जो मेथड है उसमें आता है ये पैरालेस पैरालैक्स डिफरेंस, इसे याद रखने की ज़रूरत नहीं है, अगर हो जाए तो ठीक है, आईसीआर वाले थोड़े ध्यान रख लें। इसमें क्या होता है कि जैसे अपनी एक पिक्चर ये है, दूसरी पिक्चर ये है, तो इनके बीच में कितने डिग्री ओवरलैपिंग है, कितना डिग्री पैरालैक्स है, तो उसके डिफरेंस के बेस पे हम थोड़ा यूज करते हैं। अगर आपको MCQ आएगा तो रिलीफ डिस्प्लेसमेंट पे ही आएगा, जिसमें हम ट्री की हाइट करते हैं। शैडो मेथड जो है, जैसे कि यहाँ पर ये जो देखा हमने, ये रिलीफ मेथड ही है, और शैडो मेथड है वो रहा ये। शैडो में जैसे मैं बता चुका हूँ कि अगर अपने सन की पोजीशन ये है, अपना जो अपना जो व्हीकल है यानी कि एयरप्लेन है, उसकी हाइट हमें मालूम है, उसकी पोजीशन मालूम है, और जब उसने पिक्चर ली तो पिक्चर की मालूम है कि इसकी शैडो कितनी बनी है। तो अपन ये समझ सकते हैं कि इस टाइम पे एक्चुअल में शैडो कितना बनना चाहिए। सपोज शैडो जो है प्लांट की हाइट का दो गुना बनना चाहिए, तो यहाँ की जो शैडो है उस अपन इसकी हाइट निकाल सकते हैं। अगर शैडो जो भी होगा उसकी हाइट उसकी आधी होगी। हालांकि इस हर मेथड के थोड़े ड्रॉबैक हैं, जैसे कि जो अपना रिलीफ है जिस पे ये सरफेस जिस पे ये पेड़ लगा हुआ है वो अगर एस टाइप की है, मतलब टिल्टेड है या पेड़ टेढ़ा हुआ है, तो ये चीज़ें हैं कि वहाँ पर सही पिक्चर नहीं आती क्योंकि शैडो सही नहीं बनती है। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि ये ढलान है, अगर सोलर रेडिएशन ऐसा है तो ये पिक्चर थोड़ी छोटी बनेगी, और यहाँ पेड़ छोटा भी है लेकिन इस टाइप का ढलान है, सन ऐसा है तो पिक्चर थोड़ी बड़ी बन जाएगी। तो ये चीज़ें होती हैं, इतना मुद्दा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। मेन मुद्दा है कि शैडो वो जो डिस्प्लेसमेंट मेथड है उसका अपना ट्री की हाइट मेजरमेंट में कर लेते हैं। दूसरा इसी टाइप पे आजकल अपने देखा होगा कि हम फॉरेस्ट में वो निकालते ट्री क्राउन के एक पेड़ है उसका कितना, मतलब वो पिक्सल में ऐसे ही तो डाटा कवर करेगा। अगर किसी पेड़ को आप ऊपर से देखोगे तो उसका केवल क्राउन क्राउन दिखेगा, जैसे कि अपन इस पिक्चर में देख रहे थे। यहाँ पर तो हमें क्या दिख रहा है, यहाँ ट्री के क्राउन ही दिख रहा है यहाँ पर। दूसरे में आता है क्राउन मेजरमेंट। क्राउन का जो डायमीटर है कि क्राउन का ये जो डायमीटर वाला पार्ट है इसको मेजर करना हो तो इसके लिए दो डिवाइस यूज किए जाते हैं। एक तो इस टाइप का गेज होता है, मतलब ये एक तो ट्रायंगल जैसा डिवाइस होता है, कांच का होता है, तो उसे क्या करते हैं कि जैसे कहीं डॉट लगा, इस कांच की को ऐसा खिसका के लेके आएंगे और इसे यहाँ फंसा लेंगे, तो जो मतलब इस बाउंड्री से टच हो जाए इससे, तो जो डाटा आ जाता है वो अपन को समझ में आता है कि इसका क्राउन कितना, इसका डायमीटर कितना है। तो इसे बोलते हैं माइक्रोमीटर वेज, वेज मतलब ट्रायंगल है। या दूसरा होता है ये डॉट वाला, तो उसमें डॉट के हिसाब से अपन निकाल लेते हैं, इसे बोलते हैं डॉट गेज। तो ये याद रख लोगे डॉट गेज और ये जो माइक्रोमीटर वेज है ये निकालते हैं क्राउन डायमीटर की निकालने के काम में, ये दोनों आ जाते हैं। अब इससे ज़्यादा फोटोग्रामेट्री में अपने कोई क्वेश्चन आते नहीं है Remote sensing में। एक लास्ट पार्ट है आपके सिलेबस का, वो है जीआईएस, यानी कि जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो जीआईएस के बारे में बात की जाए तो ये है क्या। जब आपके यहाँ Remote sensing डेवलप हुआ और Remote sensing का जब डाटा आने लगा, तो अब वो जो डिफरेंट डिफरेंट डाटा है उनको इंटरप्रेट किया गया। ऊपर से सैटेलाइट का डाटा आ गया, दूसरा जो ग्राउंड बेस्ड जो अपने मैप वाले डाटा थे उनको मिला करके एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया। और सॉफ्टवेयर क्या करेगा कि सैटेलाइट डाटा और आपका ग्राउंड डाटा इनको मिक्स करके आपकी ज़रूरत के हिसाब से डाटा प्रोड्यूस कर सके। जैसे सबसे अच्छी बात होती है, आप गूगल मैप पे जाइए, गूगल मैप पे आपको पाँच छः टाइप के डाटा, वो जो सीट आती है वो तो पाँच छः टाइप की आती है। जब आप अगर उसके मैप की बात करेंगे तो मैप के में केवल आपको रोड दिखेंगे, बिल्डिंग दिखेंगे और कुछ चीज़ें नहीं दिखेंगी। आपको कहीं ये नहीं दिखेगा कि कहाँ जंगल है, कहाँ पार्क बना है, कुछ नहीं, केवल ब्लॉक से बने होंगे और आपको बता देगा यहाँ से यहाँ जाना है। लेकिन अगर आप सैटेलाइट व्यू करोगे तो सैटेलाइट व्यू में आपको बहुत सारी चीज़ें होंगी। तो इस टाइप से जो जीआईएस है वो क्या करेगा, आपका जो पर्टिकुलर जो डाटा है, मीन्स जो ग्राउंड की डाटा है उनकी जो आपके पास पहले से है, आपके पास पता है कि ये बिल्डिंग है, इसका ये नाम है, तो इस टाइप का जो डिजिटल है कि ये मार्केट है, ये विक्टोरिया मार्केट है, ये ताजमहल है, ये ये है, ये फलाना है, ये ढिकाना है, तो इस टाइप की जो आपकी जियो स्पेटियल जो इंफॉर्मेशन है उसको सैटेलाइट बेस्ड इमेज के ऊपर थोप दिया जाता है। तो इस टाइप से डिफरेंट डिफरेंट लेयर बना करके एक डाटा शीट बनाई जाती है, इसको हम बोलते हैं जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। फिर उसके अपने पर्टिकुलर है, जीआईएस का सबसे बेस्ट एग्जांपल गूगल मैप है, आप उसे देखो आपको समझ में आ जाएगा।
जीआईएस से ज़्यादा कोई ज़्यादा आते नहीं है इस पर। Remote sensing का जैसे मैंने इम्पोर्टेंस की बात की है तो हार्डली आपको एक या दो क्वेश्चन आ सकते हैं इस पर, इससे ज़्यादा नहीं आएंगे। और अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो वो आएगा इसके सीजन पे कि Remote sensing के सीजन कहाँ करते हैं हम। दूसरा मुद्दा अगर कभी क्वेश्चन आता है तो वो आता है स्केलिंग पे। अब Remote sensing की स्केल अपन जो पढ़ते हैं वो अपन वर्किंग प्लान जो है उसमें पढ़ लेते हैं कि कौन से मैप की क्या स्केलिंग करते हैं। उससे ज़्यादा कोई क्वेश्चन Remote sensing पे आते नहीं है। बस आपको सिंपल चीज़ पता होनी चाहिए कि एक एक्टिव है और दूसरी पैसिव है, इतने से अपना काम हो गया। अगर इसमें कोई कन्फ्यूजन बचा तो आप क्वेश्चन पूछ ही सकते हैं।